जब हम महाभारत की बात करते हैं, महाभारत अपने आप में एक ऐसा शास्त्र है जिसमें राजनीती अपने चरम पर हुई, कूटनीती अपने चरम पर हुई, शड्यंत्र हुए, युद्ध हुआ, बहुत पड़ा मेसेज उसके भीतर चुपा है और कहीं न कहीं, हम सभी की लाइफ में अलग-अलग स्तरों पर जाकर जुडबी जाता है, जब हम आज के दौर की राजनीती की बात करते हैं, आप कैसे उस चश्मे से आज के दौर की राजनीती को देखते हैं, महाभारत के चश्मे से मैं आपको एक बात पताओ, महाभारत में जो कुरुक्षेत्र हुआ था, वो लड़ाई किन के बीज में था, धर्म, अधर्म के बीज में, नयाय, अनयाय के बीज में, सत्या, असत्या, एक दूस्ते से लड़ रहे थे, आज ये पिछले कुछ दिनों से कुछ महीनों से हम लड़ रहें किस से प्रकृती से लड़ रहें किस से ऐसा कोई आपदा जो हमने नहीं बना है जो आज ये देश जिस दौर से गुज़र रहा है कोरोना भारत नहीं बना है पुरे विश्च इस दौर से गुज़र रहा है इस भारत में हर भातें भातें बातों भातों में कहा गया है प्रक्रिटी सब से उपर है प्रकृति के नीचे अपके पास खुद्र को खुद्रß लगेगा इतना सची T की भी भाति कम लगेगा अपने आपको यह आज प्रक्रिति हमको पीछले दो दिन से दिखा दिया बंगाल में पश्ची मंगाल लोग ऐसे परेशान हुए ऐसे परिशान में मैं क्या बताओं लेकिन यह दिखा दिया हमको के प्रकृती सबसे उपर है नियम निश्था सबसे उपर है वो अगर आप चलते रगो उसी का अप दाइरा दाइरा क्रॉस न करो नियम यह देखो coronavirus के साथ महाबारत का COVID के साथ महाबारत का lockdown का कैसा सम्मन्द है भारत में हमेशा का परंपरा था हाद जोर के नमश्का करो था कि नहीं आज देखो यही हमारा सबसे बड़ा काम हो गया कि हाद जोर के नमश्का करो दूरी बनाया रखो उतना सम्मान बनाय रखो एक दूसरे का बदन के बदन के साथ धक्का मत मारो दूर रखो साफ रखो अपने आपको सुत्र रखो साफ रखो तो खुश भी खुश रहेगा बाकी लोगों को भी खुश रख पाओगे तो ये सारे जो सीख है तो ये जो हमारे बारत के संस्क्रिती है ना ये बार-बार करके एसे हम भागयश आली है कैसे सीरियल में हम लोगों का मतलब ये सीरियल नहीं रहे गया ये एक्शली हमारे जिंदे की कहानी रहेगी वो कहानी हमको दिखा दिया है कि भारत के संस्कृति के साथ जूड़े रहो आप कैसे न कैसे करके आप ठीक इस लड़ाई के जंग से आप बचके निकलोगे